Hello guys, welcome back to my channel. तो भाई इस वीडियो में ना हम NSUT के 2022 के प्लेसमेंट्स को डिस्कस करेंगे कि मतलब 2022 ईयर में NSUT का हाईएस्ट पैकेज कितने का रहा और जो एवरेज पैकेज था वो कितना था कॉलेज का, ठीक है, और साथ में जो डोमेस्टिक हाईएस्ट पैकेज था वो कितने का था और placement परसेंटेज कितने का था कॉलेज का, मतलब कि कितने परसेंट बच्चे कॉलेज में प्लेस्ड हो गए और कितने परसेंट बच्चे अनप्लेस्ड रह गए। तो ये सारी की सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे दूंगा। तो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है आपके लिए, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और जो भी मैं इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर दूंगा ना वो भाई एकदम एक्यूरेट और एकदम ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। वो ऑफिशियली कॉलेज के द्वारा दी गई है ये इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन बिल्कुल ही एक्यूरेट है, मैं इसकी गारंटी मैं आपको देता हूँ, ठीक है भाई। ये इन्फॉर्मेशन कॉलेज के द्वारा दी गई है, ठीक है, तो फिर ये एकदम एक्यूरेट है। तो फिर चलिए अब शुरू करते हैं। तो भाई उससे पहले अगर आप ये चाहते हैं कि आप कोई भी कॉलेज से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को मिस ना करें, कोई भी अपडेट scholarship से रिलेटेड या और भी किसी चीज़ से रिलेटेड मिस ना करें, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे मैं आपके लिए सारी ही इन्फॉर्मेशन जो भी आपके लिए ज़रूरी है वो मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ टाइम टू टाइम, ठीक है भाई। तो भाई टोटल 243 कंपनीज़ ने इस साल कॉलेज को विजिट किया प्लेसमेंट्स के लिए, ठीक है। इनमें तीन तरह की placement की कंपनीज आती हैं, टेक, नॉन टेक और कोर, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो कंपनीज थी उनमें से टेक placement के लिए आई थी कंपनीज। टेक का मतलब आपको पता ही होगा, जो coding से रिलेटेड, जो आपकी प्रोग्रामिंग से रिलेटेड जॉब्स होती हैं वो टेक वाली कंपनीज होती हैं और वो सबसे ज़्यादा आई थी, ठीक है। सेकंड नंबर पे आई थी आपकी वो नॉन टेक कंपनीज, ठीक है। और थर्ड नंबर पे जो आई थी वो आई थी आपकी कोर कंपनीज, जो core companies in the sense जो आपकी ब्रांच है, लाइक आप मैकेनिकल हो तो मैकेनिकल से रिलेटेड जॉब्स के लिए वो को, वो कोर कंपनीज होती है, ठीक है भाई। तो जो टोटल नंबर ऑफ कंपनीज 243 में से मैक्सिमम जो आपकी कंपनीज थी वो टेक कंपनीज थी, ठीक है भाई। तो भाई जो हाईएस्ट placement पैकेज था ना कॉलेज का वो था 1.24 करोड़ और वो दिया था गूगल ने अपने लंदन वाले ऑफिस के लिए, ठीक है भाई। और जाहिर सी बात है ये जो हाईएस्ट placement पैकेज था ये एक टेक प्रोफाइल के लिए था, ठीक है, मतलब कि प्रोग्रामिंग वाली प्रोफाइल के लिए था ये हाईएस्ट पैकेज। तो भाई पूरे के पूरे 243 आपको placement ऑफर्स गिनवाना बहुत मुश्किल काम हो जाएगा। तो फिर मैं जो कुछ जो हाईएस्ट पैकेजेस थे ना, जो हाई पैकेजेस थे वो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ, ठीक है भाई। तो जो अमेजॉन जर्मनी ने दिया था ना पैकेज वो था 1.06 करोड़ का, ठीक। और अमेजॉन आयरलैंड ने दिया था 78 लैक्स का पैकेज, ठीक है। और जो कॉलेज का हाईएस्ट डोमेस्टिक पैकेज था ना वो था 64 लैक्स पर एनम का और वो दिया था एप्पल ने। हाईएस्ट डोमेस्टिक पैकेज का मतलब है जो विद इन इंडिया जॉब के लिए जो हाईएस्ट पैकेज था वो था 64 लैक्स पर एनम जो एप्पल ने दिया था। तो अगला जो पैकेज है वो है 50 लैक्स पर एनम का जो अगेन अमेजॉन ने दिया था ताइवान के लिए, ठीक है। आता है गूगल पोलैंड का पैकेज जो था 55 लैक्स पर एनम का। तो फिर जो मेन जो आपकी कंपनी कंपनीज दिख रही है ना कॉलेज में जो हाईएस्ट पैकेज दे रही हैं वो दो ही हैं, गूगल और अमेजॉन, ठीक है। ये आती हैं और सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पैकेजेस देती हैं हमारे कॉलेज में NSUT में, ठीक है, जो इस साल आई थी 2022 में।
तो भाई अब मैं आपको पूरे कॉलेज का एवरेज पैकेज बता देता हूँ, ठीक है। सारी ब्रांचेस का मिला के पूरे कॉलेज का एवरेज पैकेज जो था वो था 16.5 लैक्स पर एनम का, ठीक है, जो कि बहुत अच्छा आप जिसको कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। और ये पैकेज सिर्फ एक सी एस I T वाली ब्रांचेस का नहीं है, ठीक है, ये सारी ही प्लेसमेंट्स को मिला के कोर, नॉन टेक और टेक प्लेसमेंट्स को मिला के पूरे ही पूरे ही कॉलेज का placement को मिला के 16.5 LPA जो आपका एवरेज placement पैकेज था, ठीक है। अगर आप ऊपर की ब्रांचेस में देखोगे कि CSE में कितना एवरेज था और IT में कितना था, तो ये काफ़ी ऊपर तक जाएगा, ये 20-22 से आराम से क्रॉस कर जाएगा, 24 तक पहुंच जाएगा, ठीक है। पर जो एवरेज पैकेज था पूरे कॉलेज का मिला के वो 16.5 LPA था 2022 के ईयर में। एंड गाइस जो placement परसेंटेज था ना कॉलेज का वो था 94%, जो अगेन आप बहुत ही अच्छा कंसिडर उसको कर सकते हैं। मतलब कि जितने बच्चे placement राउंड्स में बैठे ना उनमें से 94% बच्चों की placement लग गई थी, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थे NSUT के 2022 के placement स्टैट्स। I hope कि आपको ये सब जान के अपने placement प्रिपरेशन के लिए थोड़ी बहुत मोटिवेशन तो ज़रूर मिली होगी। तो गाइज़ आप में से काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे कि काफ़ी टाइम से चैनल पे वीडियो क्यों नहीं आ रही थी। तो भाई हमारे ना एंड सेमेस्टर एग्जाम्स चल रहे थे, इस वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था। पर अब मैं रेगुलरली वीडियोस डालूंगा क्योंकि अभी हमारे विंटर ब्रेक्स चल रहे हैं 9 जनवरी तक, ठीक है भाई। तो अभी रेगुलर वीडियोस आपको देखने को मिल रही होंगी, ठीक है। और आपको मैं सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो आपसे आपको ज़रूरी है वो मैं आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा इसी चैनल पे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और यहाँ तक देख लिए वीडियो तो फिर वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Thanks for watching.